नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, चंडीगढ़ विजिट पे हकीम साहब की पूरी टीम है आप सभी से मुलाकात करने के लिए। मैं आ रही हूं आपके घर आपकी सेहत का हाल जानने। आप कितने स्वस्थ हैं और हकीम साहब से जुड़ के आपको कितना आराम मिला है, हकीम साहब के कौन से नुस्खे से, कौन सी दवाई से हुआ है आपको फ़ायदा, ये खुद मैं जानने और आपसे बातचीत करने के लिए, आपका इंटरव्यू लेने के लिए आपके घर पहुंच रही हूं। और आज मैं जहां मौजूद हूं वो चंडीगढ़ के ही रहने वाले हैं और चंडीगढ़ में हमारी पूरी टीम पहुंची हुई है। तो मैं जिनका ज़िक्र यहाँ पे करने वाली हूँ उनका नाम है अर्जुन सिंह, जिन्होंने अपने घर हमें इनवाइट किया है। तो जानते हैं हकीम साहब से वो कैसे जुड़े और वो क्या करते हैं, घर में कौन-कौन है और कितना वो अपनी ज़िंदगी में परिवर्तन देख रहे हैं, चेंजेस देख रहे हैं हकीम साहब से जुड़ के। पहले वो कितने सेहतमंद नहीं थे और अब वो कितने सेहतमंद हो गए हैं और कितने लोगों की वो खिदमत कर रहे हैं, ये सारी बात उनसे करते हैं। तो चलिए मिलकर उनका स्वागत करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है अर्जुन जी आपका।
नमस्ते मैडम जी।
जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप ड्यूटी पे जा रहे थे लेकिन उसी बीच आपने अपना वक्त हमें दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो अर्जुन जी, सबसे पहले आपसे यही जानना चाहती हूँ कि आप करते क्या हैं और आपके घर में कौन-कौन है?
मैडम जी मैं तो जॉब करता हूँ प्राइवेट, मतलब बस कॉन्ट्रैक्ट पे हैं, मिसेस गवर्नमेंट जॉब में हैं, तो बच्चे हैं, दो बच्चे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, ठीक है।
हाँ जी।
हकीम साहब से आप कैसे जुड़े या किसी ने आपको हकीम साहब के बारे में बताया था और आपको परेशानी क्या थी?
मैम हकीम साहब के बारे में तो किसी ने नहीं बताया, पर मैंने ऐड देखी थी टीवी में।
हम्म, हम्म।
टीवी में देखा था, उसमें तो उन्होंने बताया था कि जिस मतलब गोडे के दर्द का अगर फ़र्क पड़ता है तो सिया गोंद लीजिए तो उससे फ़र्क पड़ता है।
हम्म। हम्म।
तो वो लेना मैंने शुरू कर दिया था, तो उससे मेरे को बहुत फ़र्क पड़ गया।
फ़र्क आपको पड़ा है। कब से आप गोंद सियाह का इस्तेमाल कर रहे हैं और कितना फ़र्क है?
चार महीने हो गए मैडम, कम से कम अब तो बहुत फ़र्क है। अब तो पता ही भी नहीं चलता कि दर्द है कि नहीं है। पहले बहुत ज़्यादा दर्द होता था पैर में, तो मेरे पैर जो थे मैं रस्सी बांधता था कई बार, इतना दर्द होता था, बहुत ज़्यादा दर्द।
हम्म। हम्म। रस्सी बांध के आप सोते थे?
हाँ जी जी मैम, ये सर।
जी। और क्या कुछ परेशानी थी इसके अलावा? ऑफिस आप कैसे जाते हैं?
ऑफिस में साइकिल से, साइकिल से जी मैम।
टू व्हीलर से जा, साइकिल से आप जाते हैं? पैदल भी जाते हैं क्या?
पैदल भी जाता हूँ मैं, पास में है जी।
पास में ही है ऑफिस? पास में है। तो ये साइकिल चलाते हुए दर्द हुआ या फिर पैदल जब जा रहे थे तब दर्द हुआ या रात में सोते हुए?
पैदल हो मैम, पैदल जाते थे।
जब पैदल चल रहे थे?
रात को तो ज़्यादा होता है, दिन में मैं ठीक रहता है मतलब, तो रात को ज़्यादा होता था।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, पहले तो आपको कम दर्द हुआ होगा ना?
जी जी।
ये बड़ा कब? जब आप ज़्यादा पैदल चलने लगे?
बड़ा मतलब ये मेरे को हुआ था कम से कम मार्च के पहले पिछले महीने जो उसमें हुआ था, बाईस में ज़्यादा हुआ था।
हम्म, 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 हम्म।
फिर मैं, हाँ जी, फिर मैं देख रहा था ऐड में, फिर मैंने ऐड देखी, उसके बाद फिर दवाई मंगा दी थी।
ज़्यादा होने लगा। हम्म। दवाई मंगा दी आपने। अच्छा, देखिए तुरंत तो कोई दवाई नहीं मंगाता है सर, ठीक है। पहले हम पूरी तरीके से प्रोग्राम देखते हैं या फिर किसी भी प्रोग्राम का अगर एडवर्टीज़मेंट आ रहा है उसको भी हम अच्छे से पहले देखते हैं और फिर हम ये डिसाइड करते हैं कि हमें ये ट्रीटमेंट करना है या नहीं करना है। आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि तमाम डॉक्टर्स हैं, तमाम हकीम हैं, वैद्य हैं, लेकिन भरोसा करना पड़ता है।
बिल्कुल मैम, वो तो करना पड़ता।
लेकिन वो भरोसा आपके अंदर कैसे आया कि मुझे एक बार हकीम साहब की दवाई ज़रूर अपनानी चाहिए, मैं ठीक हो सकता हूँ?
वो मैडम वो तो ये है कि इसलिए वो आया कि मन में मेरा बैठा विचार के मतलब टीवी में ऐड देख रहा था, टीवी में बंदे जो कॉल करते थे वो बोलते थे हमें बहुत फ़र्क पड़ा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हर कोई यही कहता था कि मेरे तबीयत वो दवाई खाने से, हकीम साहब की दवाई लेता हूँ जब, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
कई बंदे मैंने सुना कहते हैं कि हकीम साहब का मैं शुक्र गुजार करता हूँ कि मैं आज उनके बदौलत बहुत अच्छा हूँ, सेहतमंद हूँ।
हम्म, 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 हम्म।
तो ये इसीलिए मैंने भी मेरा भी मन बन गया कि मैं भी हकीम साहब की दवाई मंगाऊँ।
हम्म। तो आप ये मानते हैं कि जो फीडबैक कॉल प्रोग्राम में आती है वो वाकई में रियल है?
वाकई में रियल है मैम, ये मानता हूँ जी।
जी। आपका एक्सपीरियंस और आप अब सेहतमंद हो रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि यूनानी ट्रीटमेंट और gharelu nuskhe कितने फ़ायदेमंद हैं?
बिल्कुल जी। बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है मैम ये तो मतलब किसी को भी घर में हो जाए तो मंगाना चाहिए उससे।
हम्म।
सिया गोंद हुआ कोई भी किसी को जो भी प्रॉब्लम है, हकीम साहब से कॉल करके उनका नंबर होता है, ऐड दिया होता है उन्होंने, तो उस पर कॉल पे मत जाके अपना कॉल करें, दवाई मंगा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है। आसानी से दवाई मिल जाती है?
मिल जाते हैं, आसानी से मिल जाते हैं मैम।
मिल जाती है ना? कुरियर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती?
बिल्कुल मैम, कोई नहीं होती प्रॉब्लम है जी।
ठीक है, हमारे कॉल सेंटर से भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई?
नहीं जी, बिल्कुल नहीं, उनसे तो उनके कॉल आते हैं, बैक कॉल आते हैं, तो वो भी हाँ जी, वो भी बताते हैं दवाई के ऐसे लेना है, खट्टा नहीं खाना है इसमें, तो हर चीज़ बताते हैं उसमें ये होता है।
चलिए। अच्छा, फीडबैक के लिए। हम्म, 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 हम्म। ठीक है, आपको फ़ायदा मिला सर, तो आपने और लोगों को भी बताया कि अगर आपको तकलीफ़ है तो आप ये दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं?
हाँ जी। फ़ायदा मिला बिल्कुल। बिल्कुल मैम। बिल्कुल मैम, मैं तो अभी कह रहा हूँ, मेरे मम्मी भी कई बार बोलते हैं, सांस की प्रॉब्लम होती है उनको थोड़ा बहुत, तो उनको भी बोला है कि मैं आपके लिए भी मंगाऊंगा वहाँ से दवाई।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। और घुटनों के दर्द के लिए किसी को गोंदसियाह बताया आपने?
बिल्कुल मैम, मेरा भाई रहता है यहीं नहीं हुआ, उनकी मिसेज है, उनके है वो तो है, तो उनको भी बताया, वो भी कह रहे थे हम मंगाएंगे के अंदर।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, अच्छा।
हाँ जी, ये एक टाइम तो मैंने अपने उसमें से खुराक में से उनको दी एक दो बारी कि ये ले लो, पता खा के देख लो, फ़र्क आता तो देख मंगा लेना आप, तो वो कह रहे थे कि हम मंगाएंगे।
अच्छा, कि आप हाँ करके देखो। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है, 3 से 4 महीने हुए हैं आपको खाते हुए?
जी मैम।
ठीक है, आपने जब गोंदसियाह का इस्तेमाल करना शुरू किया तो कितने दिन में आपको फ़र्क दिखना शुरू हुआ?
मेरे को पंद्रह दिन में मैडम, पंद्रह दिन में लगा कम से कम पंद्रह मिनट में ऐसा लगा, पता ही नहीं लगा मतलब कि दर्द हो रहा है।
15 दिन में? अच्छा, अब रस्सी बांधने की ज़रूरत तो नहीं पड़ती?
ना नहीं, बिल्कुल नहीं जी, अब तो मैं वैसे बिना रस्सी के जाता हूँ।
अच्छा, सुकून से सो जाते हैं?
हाँ जी। जी मैम, आराम से।
अच्छा, ठीक है। अभी मेरी इंटरव्यू से पहले आपसे बातचीत जो हो रही थी तो मैं आपसे पूछ रही थी कि आप पैदल जाते हैं या कैसे जाते हैं, तो आपने कहा कई बार मैं अपनी साइकिल क्या है वहीं खड़ी कर देता हूँ और वापसी में पैदल आता हूँ।
बिल्कुल मैम। वहीं खड़ा कर हाँ जी। पैदल आता हूँ पैदल आता हूँ कि चलो सैर भी हो जाएगी तो दर्द भी होता नहीं पता ही नहीं लगता अब दर्द होता है कि नहीं होता है।
हाँ हाँ। तो आराम से सैर कर लेते हैं ऑफिस से लेकर घर तक।
आराम से बिल्कुल घर तक बिल्कुल जी।
चलिए, बहुत अच्छा लगा सर ये तो जान के कि अब आपको रस्सी पैरों में तो नहीं बांधनी पड़ती है और वो जो बहुत ज़्यादा बर्दाश्त जो आप नहीं कर पा रहे थे दर्द, वो भी आपका ठीक हो रहा है और ये ठीक हो गया है, ठीक हो गया है।
बिल्कुल मैम। हाँ जी।
चलिए।
हूँ तो मैं भागूँगा जिधर मर्ज़ी जाऊँ कोई बात नहीं। कहीं बीच में अपने गाँव गया था पहाड़ों में उत्तराखंड में मेरा घर है वहाँ जी।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, उत्तराखंड के हैं आप। अच्छा।
तो वहाँ भी जाता हूँ मतलब अब कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी।
अच्छा, ठीक है। जो आपको सुन रहे हैं, जिन्हें घुटनों का दर्द है, पैरों का दर्द है और परेशान हो गए हैं, ऑपरेशन के लिए डॉक्टर्स ने कह दिया है, तो आप उनको क्या कहेंगे कि यूनानी ट्रीटमेंट कितना बेहतर है?
उनको ये कहे मैम बिल्कुल बिल्कुल जो हकीम साहब हैं हमारे उनकी दवाई है जो वो बहुत अच्छी है तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
मतलब ये है कि टाइम लगता है हफ़्ता दस दिन एकदम तो होता नहीं एक दो दिन में तो होएगा नहीं।
हम्म।
टाइम लगता है उसमें दस बारह दिन से लेकर पंद्रह के बीच में हो जाता है।
ठीक है।
दर्द जो है आपका गायब हो जाता है ये है।
हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है। ये दर्द आपका साल भर पुराना है?
जी मैम एक साल हो गया।
अच्छा। हकीम साहब की दवाई से पहले क्या कुछ खाया आपने, कौन से ट्रीटमेंट आपने लिए?
हकीम से साहब से पहले उसे मैंने एक बार यहाँ से सरकारी हॉस्पिटल है गवर्नमेंट है सोलह सेक्टर में तो वहाँ से दवाई ली थी तो वहाँ से फ़र्क नहीं पड़ा वो मैम इस चक्कर में तब मैंने बंद कर दिया मैंने टीवी में ऐड देखा था फिर वहाँ से बोल के मंगा के वो लाई थी दवाई।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। तो वो दवाई आपने कब तक खाई सर?
वो तो अभी है पड़ी थोड़ी सी मैम।
अच्छा, हकीम साहब के लिए कुछ कहना चाहेंगे?
बाकी बस साहब ये शुक्र गुजार है मैम कि जो मतलब मेरा दर्द है वो ठीक हो गया बिल्कुल।
हम्म, हम्म।
बिल्कुल जी।
ठीक हो गया है।
हाँ जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना वक्त हमें दिया, अपने घर हमें आपने इनवाइट किया।
Thank you sir.
आप सेहतमंद रहें, स्वस्थ रहें और ऐसे ही आप साइकिल से तो जाते ही हैं, लेकिन वापसी में हमेशा आप वॉक करते हुए आएँ, क्योंकि देखिए शरीर चलता रहता है तो हम सारे कार्य करने में सक्षम भी रहते हैं। शुक्रिया सर अपना वक्त हमें देने के लिए।
Thank you ma'am thank you.
तो दर्शकों, आप सभी ने सुना, अभी चंडीगढ़ में रहते हैं अर्जुन जी, जिन्होंने अपना कीमती वक्त दिया। हमें बहुत खुशी हुई उनसे मिल के, उनकी सेहत का हाल जान के। आप खुद सोचिए कितनी पीड़ा उनको होती होगी पैरों में, उन्हें रस्सी बांधनी पड़ती थी क्योंकि रात में नींद नहीं आती थी, दर्द इतना ज़्यादा होता था। व-, उन्होंने लोकल से भी दवाइयाँ मंगवाई लेकिन उन्हें रिलीफ नहीं मिल पाया। जब उन्होंने हकीम साहब का प्रोग्राम देखा और जो फीडबैक कॉल आती हैं, जिन्हें कहा जाता है कई लोगों के ज़रिए कि ये तो, अ, हकीम साहब के शायद अपने ही लोग होते होंगे जो कह देते हैं कि हम ठीक हो गए, हम ठीक हो गए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यही तो रियलिटी हम आपको दिखाना चाहते हैं, तभी तो मिल रहे हैं हम आपसे, आपके घर, आप ही से जानने कि आपको हकीम साहब की दवाइयों से कितना फ़ायदा मिला है। तो जीता जाता एग्जाम्पल, उदाहरण हमारे सामने है। आपने सुना अर्जुन जी को कि वो कितने सेहतमंद हो गए हैं।
वो साइकिल से जाते हैं ऑफिस, लेकिन ऑफिस में वो साइकिल खड़ी कर देते हैं, उसके बाद वो पैदल अपने घर आते हैं बिना पैरों की तकलीफ़ के। तो ऐसे ही आप लोग भी ठीक हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको यूनानी ट्रीटमेंट से जुड़ना होगा, घरेलू नुस्खे आपको अपनाने होंगे। अगला नंबर आपके घर का भी हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या है, हमारे साथ जुड़ना है, हमारे परिवार का एक हिस्सा बनना है। आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे भी दीजिए इजाज़त, नमस्कार।